नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Dr. Karishma Kaushik और आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल पे। हम लगातार बात कर रहे हैं अंक की और मूलांक की। इस वीडियो में हम बात करेंगे अंक चार की और साथ-साथ मूलांक चार की। अब दोनों में डिफरेंस क्या है? हम लगातार बताते आ रहे हैं आपको कि जिन जातकों ने केवल चार तारीख को जन्म लिया है उन लोगों के लिए भी ये वीडियो बहुत खास है। और अगर आपका मूलांक चार है, यानी अगर आपने किसी भी महीने की चार तारीख, तेरह तारीख, बाईस तारीख या इकतीस तारीख को जन्म लिया है तो आपका मूलांक चार है, तो ये वीडियो आपके लिए भी बहुत खास है। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे आप लोगों के व्यक्तित्व की। अब एक आपको बात बताते हैं छोटी सी। आप लोगों को क्या बहुत जल्दी जल्दी नुकसान हो जाते हैं? क्या आप करने कुछ जाते हैं और हो कुछ जाता है, उस वजह से आप बहुत जल्दी परेशान हो जाते हैं? तो ठहरिए और आप ध्यान से सुनिए कि ये सब किया कराया जो है ये कोई ऊपरी नहीं है। अगर आपको कोई ये चीज़ बोलता है, बहुत परेशान होकर के आप किसी से पूछते हैं और आपको कोई चीज़ बोलता है कि ये जादू टोना या काला साया है, तो बिल्कुल भी इन बातों पर आप विश्वास मत कीजिएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हैं आजीवन भर आप लोगों को सामना करना पड़ेंगी, क्योंकि आपका जो मूलांक का स्वामी है वो है राहु, और राहु जो कारक होता है वो इन्हीं सभी चीज़ों का कारक माना जाता है, यानी तंत्र विद्या का, काले जादू का, और साथ-साथ अचानक से परेशानी देने वाला, अचानक से खुशी देने वाला। तो ये सभी चीज़ों का प्रभाव जो है आपको राहु से मिल रहा है। अब आपके व्यक्तित्व की अगर हम बात करें तो आपका व्यक्तित्व भी कुछ इसी प्रकार का होगा कि आप अचानक से खुश हो जाते होंगे, अचानक से परेशान हो जाते होंगे, जिस वजह से आपके जो मित्र हैं वो भी कहीं ना कहीं कंफ्यूज होते होंगे कि अरे क्या हो गया, अभी तो खुश था, अभी तो परेशान था, एकदम से क्या हो गया। तो ठीक उसी तरह से राहु का प्रभाव जो है आपके पूरे पूरे व्यक्तित्व पे नजर आता है। वहीं पर अगर आप कहीं जा रहे हैं तो हो सकता है कभी ना कभी आपके साथ हुआ हो कि आपको सडनली जो है दुर्घटना के शिकार हो गए हों या कोई ऐसी चोट लग जाती हो अचानक से जो कि आपको पता भी ना चलता हो। कभी होता है कि चोट लग गई और हमें पता नहीं चलता, दर्द ही नहीं होता, बाद में जब दर्द होता है तीन चार दिन बाद तब पता चलता है। तो इन सब चीज़ों का कारक जो है वो राहु है, जिसका प्रभाव आपके जीवन और आपके व्यक्तित्व पर पूर्ण रूप से पड़ता है। अब इन सब चीज़ों से बचने के लिए आपको क्या कुछ करना है ये भी जानेंगे, और आपका लकी रंग क्या है, लकी धातु क्या है और कौन सा स्टोन आपको धारण करना है ये भी जानेंगे। मगर सबसे पहले बात करेंगे आप लोगों के प्रोफेशन की।
राहु जो कारक होता है एक तरह से टेक्नोलॉजी का भी कारक होता है। तो अगर आप लोग किसी भी टेक्नोलॉजी के क्षेत्र से जुड़ते हैं, कंप्यूटर के क्षेत्र से जुड़ते हैं, आईटी में जुड़ें, या फिर अगर आप इलेक्ट्रिसिटी में किसी भी कार्य को करते हैं, या फिर अगर आप किसी भी तरह से मोबाइल का काम करते हैं, लैपटॉप्स का, किसी भी तरह के इलेक्ट्रॉनिक काम काम कर लीजिए, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। वहीं पर अगर आप चूज करना चाहते हैं पुलिस की लाइन, आर्मी की लाइन, तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। वहीं पर राजनीतिक क्षेत्र भी आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि राजनेता जो बनता है एक व्यक्ति, उसके पीछे राहु का भी बहुत बड़ा हाथ होता है, जिसकी वजह से सडनली जो है व्यक्ति सुर्खियों में आ जाता है और उसकी बातें, उसकी चर्चा जो है पूरे जगत में होनी शुरू हो जाती है। तो हुआ ना ये कमाल का। तो अगर इसके एडवांटेजेस हैं तो डिसएडवांटेजेस भी हैं। तो ये अगर परेशानी हो रही है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको केवल आजीवन भर राहु की पूजा आराधना करना बेहद खास रहेगा। हालांकि राहु जो होता है वो दैत्य होता है, दानव होता है और इसको हम नवग्रहों में छाया ग्रह ही कहते हैं, मगर हमारे नव ग्रहों में इसको भी एक तरह से ग्रह का दर्जा दिया गया है और प्रमुख कारण जो है जीवन में बदलाव का वो राहु भी होता है। तो इसीलिए अगर आप राहु की पूजा आराधना करते हैं तो आपको लाभ प्राप्त होता है। शनिवार के दिन शनिदेव के साथ साथ राहु की पूजा आराधना करने से आपको जो परेशानियां हैं अचानक से आती हैं उनसे छुटकारा प्राप्त होगा। वहीं पर अगर आपके हम बात करें अंकों की, तो आपके लिए जो अंक अच्छे रहेंगे वो चार नंबर अच्छा रहेगा, तेरह नंबर अच्छा रहेगा, बाईस अच्छा रहेगा और साथ साथ इकतीस अच्छा रहेगा। अगर ऑल ओवर हम एक अलग से अंक की बात करें तो आप एक नंबर जो है वो आपके लिए काफी हद तक लकी साबित होगा। वहीं पे रंगों की बात करें तो रंग जो आपके लिए अच्छे रहेंगे, आपके लिए बेहतर रहेंगे डार्क कलर्स। अब जैसे आप यूज कर सकते हैं dark blue, maroon colour, dark grey colour या फिर ब्राउन कलर। ये कलर्स यूज करना आपके लिए खास तौर से अच्छा साबित होगा। अगर बात करें आपके ratna की, तो ratna में आप लोगों के लिए गोमेद बहुत अच्छा रहेगा। और अगर बात करें धातु की, तो चांदी या किसी भी अन्य तरह का मेटल आप ज़रूर धारण करके रखें, इससे भी आपको लाभ प्राप्त होगा। स्पेशली क्योंकि आप लोगों के व्यक्तित्व में आपका माइंड जो है बहुत जल्दी फ्लक्चुएट करता है, पल में बदल जाते हैं, तो उसको स्टेबल करने के लिए, बैलेंस करने के लिए चांदी का प्रयोग ज़रूर करें। गले में चेन पहनना बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए, अगर आप चाहते हैं कि आपका माइंड स्टेबल रहे और डिसीजंस भी आप स्टेबल ले पाएँ, तो गले में चांदी की चेन ज़रूर धारण कीजिए। चलिए बात करते हैं अंत में कि आपको कौन से दिन पर कौन सी वस्तुओं का दान करना है। तो शनिवार के दिन राहु की पूजा जरूर करें।
इसके अलावा काली वस्तुओं का दान जरूर करें, जैसे काले चने हैं, काले तिल हैं या फिर लौंग है, ये इन सब चीज़ों का दान ज़रूर करें। और राहु की उपासना शनिवार के दिन ही ज़रूर करें। वहीं पर जो श्वान होता है, जिसको हम आमतौर से कुत्ता कहते हैं, जो कि रंग बिरंगा होता है, जिसको हम चितकबरा भी बोल देते हैं, उसको भी अगर आप शनिवार के दिन रोटी खिलाते हैं या दूध पिलाते हैं तो इससे भी आपका राहु काफ़ी स्टेबल रहता है। और यही नहीं, अगर आप बिल्ली को जो है दूध पिलाते हैं तो उससे भी आपका राहु जो है आपको शुभ प्रभाव देता है, क्योंकि बिल्ली भी राहु का ही कारक मानी जाती है। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त।
ज्योतिष, अंक ज्योतिष, वास्तु का ज्ञान, आपकी सभी समस्याओं का समाधान हमारे YouTube channel sadhna astro पर अभी सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं। आपका अपना चैनल sadhna astro.